सच साहस सरोकार और शोर की वज़ा थी कि मुस्लिम धर में एक नापाक माने वाले जानवर का इदगा में घुश जाना नमाज अदा कर रहे लोगों ने आरोप लगाए कि उन्होंने वहाँ खड़े पुलिस वालों को उस जानवर को भगाने के लिए कहा लेकिन पुलिस वालों ने ऐसा करने से इंकार कर दिया इसी वज़ा से पुलिस और वहाँ मौजूद लोगों के बीच बहस बाजी तक शुरू हो गई और ये बहस बाजी धीरे धीरे पत्थर बाजी में बदल गई एक पत्थर SSP के सिर पढ़ जा लगा जिसके बाद कथे तोर पर पुलिस ने फाइरिंग शुरू कर दी जिसके बाद लोगों का गुसा पुलिस पर टूट पड़ा दोरह तरफ से फाइरिंग होई और पुलिस स्टेशन तक को जला दिया गया अब आप कहेंगे कि 43 साल पुराने दंगो की यादे ताजा करना आखिर क्यो जरूरी है दरसल तब से लेकर अब तक यूपे में कई सरकारें आई और गई लेकिन किसी भी सरकार ने उन दंगो की जाज रिपोर्ट को कभी सारवजनिक नहीं होने दिया लेकिन अब योगी सरकार ने मुरादाबाद दंगो की जाज रिपोर्ट को सारवजनिक करने का फैसला ले लिया है जिसके बाद अब सभी प्रदेश वासियों को 40 साल पुरानी जो यादे थी वो एक बार फिर से ताजा हो गए और मुरादाबाद के रहने वाले सभी जनपदवासी कहीं न कहीं एक बार फिर से उस पूरे हिंसा घटना की याद में डूब गए हैं द्रसल जब मुरादाबाद दंगा हुआ तो उस वक्त प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार थी तब विशुनाद प्रताप सूबे के मुख्या हुआ करते थे सीम बनने के दो दिन बाद इद के मौके पर ये दंगा हुआ इस दोरान तकरीबन पचास हजार नमाजी इदगा के अंदर मौजूद थे आगडों के मताबिक ये कहा जाता है और ये भी कहा जाता है कि मरने वालों का आगड़ा कहीं न कहीं छुपा दिया गया है यानि कि मरने वालों की संख्या बहुत जादा थी लेकिन सरकार ने उस संख्या को काफी कम दिखाया तो अब जब 43 साल बाद इस जानश रिपोर्ट को सारवजनी के जाने का फैसला लिया है तो इस फैसले को कितना सही और कितना गलत माना जाए इसी पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ एक गेस्ट का स्पेशल पैनलिस जुड़ा है सबसर रविंद पिताब जुड़े हैं वही बीवेक शिरवासतो अभाजपा से हमारे साथ जुड़े हैं तो वही पवन्दीक शृत कौंग्रस से हमारे साथ इसवक्त प्राइम टीवी पर जुड़ चुके हैं आप इसको कहां तक सही मान रहे हैं? किसी कगटना के बाद मलियाना में कांट हुआ था, नरसंगार हुआ था, बासट से बहत्तर मुस्लिम लोग मारे गए थे, अलग-अलग फिकर बताते हैं, और अभी पिछले साथ चार शीट जारी किया गया गया गया, तो उस चार शीट में का दिया है, किसी ने किसी को मारा ही चाहिए, चाहिए, जाँचो कि उसका भी खुला साँ, होना चाहिए, फिर उसके बाद में एक के बाद एक बड़े दढ़े हुए हैं, जो आज तक नहीं हुए है, गोरगपूर MY 277 में दंगा हुआ, उसकी बिछानीचो होनी चाहिए, मघब में 2005 में दंगा हुआ, उसकी भ तो अगर इस प्रकार की जहांचे खुलासा या सरकार करती है तो हम स्वागत करते हैं और अगर वह बॉखलाहट में कर रही है अगर शाजाप उनमें जिस पत्रकार को जिन्दा जला दिया और उसने मरते मरते सपा के नेता का नाम लिया फिर तो जाज इसकी भी होनी चाहिए अगर जंगे के वारे में आपको मालूम है कि नहीं मुझफ़न अगर दंगे की जहांच को मुकदमा दर्ज है जहांच हो रही थी उस मुकदमे को उत्ता प्रदे सरकार ने वापस ले दिया एक पी आईयल डाली गई पी आईयल डालने के बाद से सुप्रीम कोट से आदेश जहांच हो गी जहांच हो रही है एक एक विदाये अपरादी गोसित गिया जाओ चुका है यो लोग बलतकारी गोसित होके सजा मिल चुकी है लोगो को सजा मिलेगी जहांच चल रही है सुप्रिम कोट प्तb помal construct का क्या जिसको मौत के घाट उता रहा गया था जिन्दा जला है तो दिखाना कोई अपराद नहीं है मानिय सुपरिम कोट ने भी आदियस दिया कि कोई पत्रकार से उसके माद्यां को नहीं पूछा जा सकता है गिरतार करना तो बहुत दूर कर दीजिए उसके भी जांच करा लिए उसका पुर्देश सरकार ठीक यानी कि आपका ये कहना है कि अगर इस जाज रिपोर्ट को सारवजनी किया जा रहा है तो आप इसका स्वागत करते हैं लेकिन इस रिपोर्ट को जो जारी करने के पीछे धर्मान, जो धर्म है वो मुद्दा ना हो विवेग जब आपने साफ तोर पर सुना कि रविंद्र जी ने कहा कि इस रिपोर्ट को सारोजनी किये जाने का तो वो स्वागत करते हैं लेकिन धर्म के नाम पर अगर इस रिपोर्ट को जौरी किया जौरा है तो बेहत गलत है कि देखिये मुस्कान दी कोई रिपोर्ट कोई खटना 43 साल को रहती है तदकाल कवीद के सरकारे उसको इसलिए नहीं जारी करती कि हो सकता है तदकाले कि उससे समाज में समाजी विद्वेश पैले लेकिन आज एक अरसा बेच चुका है कि 43 साल कोई कम वक्त नहीं होता है अगर वहां की लोग जानना चाहते हैं कि वहां के उस दंगे के लिए जिम्मेदार कौन लोग थी और यह रिपोर्ट है सरकार के पास है कि तो सरकार उसे जारी कर सकती है उसके जारी करने में कि जब थोड़ा समय बीतने के बाद तमाम ऐसी रिपोर्टे जनता के संध्यान के लिए साजुरी की जाती है उसी क्रम में यह रिपोर्ट वेगर साजुरी करने के नुनाए सरकार लेती है उसको सब को संध्यान लेना चाहिए तक्तों से लोग उबत होंगे और उसके पहले ही इसको दार्मिक खांचे में खीचना यह ठीक बात नहीं है एक समिती जिसने जाच की उसकी रिपोर्ट अभी तक धूल फांक रही थी अब अगर उस साजुरी हो रही है उसको तक्षापक जनकारी सब को मिलेगी इसमें दार्मिक खांचे की बात करने की चाहो सिकता है बिलकुल सही आपने खा कि इस मुद्धे पर कही न कई राजनीती नहीं होनी चाहिए क्योंकि रिपोर्ट को सारवजनीक होना बेहत ज़रूरी है सिधा रुक करते हैं पवन दीखशित जी का पवन जी 43 साल पुराने जो मुरादाबाद में दंगे हुए थे जहाँ पर कई लोगों की मौत की ख़बर थी आप उसकी जो रिपोर्ट है वो सारवजनीक हो रही है और तब आपके सीम्दे विशुनार पताब यानि की यूपे में आपके सरकार दी तो तब आपने आखिर रिपोर्ट को जारी क्यों नहीं किया पब्लिक के लिए मुस्कान आपको नमस्कार मेरे सबी पैनलिस साथियों को नमस्कार देखे 13 अगर्स 2018 में जो दुरगटना कहूं घटना कहूं एक विवत समय जो था मुरादावाद की जनता के लिए जो हुआ था वह बहुत दुखत था देखे हिंसा हमेशा गलत होती है बलकुल निर्दोस लोगों का मारा जाना हमेशा सरुता गलत होता है जो परिस्तिया वहां पर थी 43 साल पहले वो क्या परिस्तिया थी वो रिकोर्ट के अंदर होगा और मैं इतना कहूंगा कि एक पीतलनगरी के नाम से मुरादावाद मसूर है जो कुछ किया था नाइटी में हम सब मुझे लगता है मरलम मैं तो बहुत थोटा है थोटा गया इन तो साल का ही था और हमने जादा पता भी नहीं है जो हमने नीज रपोर्ट्स वगरा देखने उसका अपोडिंगे पता है निश्य दूप से जाच हुई होगी उस वक्त में क्योंकि उसके उलट में आपने सुना होगा कि प्रदेश में सरकार अगर कॉंग्रेस की थी तो केंद्र में भी कॉंग्रेस की थी और जब भी एसेफ डिप्यूट की गई थी तो बीसेफ ने वहां लोगों की इतनी जादा पावधिश्य ची मेरे सीधर सवाल एक और यह है अपके जवाब से मुझे सवाल निकला की जो रिपोर्ट थी इस पूरे मामले की वो बीस नवंबा 1983 को हमारी डेटा के मुताबिक सरकार को स्वाब दी गई थी लेकिन फिर उसको सारोजनी क्यों नहीं किया गया क्योंकि मेरे मुताबिक अगर रिपोर्ट जो सारोजनी को जाती तो जो दंगे में जो अम्रित हुए थे जुनके परिवार वालों ने अपने को खोय था उनको म को आफ़ा तक मिल जाता मुझे को एक रिपोर्ट बताएं जो सार्जनी कोई है अरस तक पूरे स्टेट में विजले सप्तर सालों मैं आप से कुछ रहां हुए या बीजेपी के साथ ही बताएं को एक रिपोर्ट बताएं जो दंगे की अर्शनी को भाष टिक ए बिल्कुल जाज की रिपोर्ट नाइंटी नाइन परसेंट सार्जेनिक नहीं की जाती हैं यह नहीं होता है यह किया जा सकता है जो प्रदेश सरकार वर्तमान में कर रही है किसी ने कंप्लेंट किया था क्या किया था या भी हमें कुछ नहीं पता मुझे नहीं पता वेक्ति की तुरूब से कि किस आधार पर क्यों एक रिपोर्ट सांजनिक की जा रही है और जो जो चीजें उसमें हैं वो पुब्लिक को बता दी जाए ठीक है उससे दिगे मैं इक बा बहुत नंबा समय है लगवागा आधी सदी के असपास का उसमना हो चुका है और यह समय कोचरते के बादाजी को पब्लिक करने के लिए हलो जी अब आजारी है मेरी आपको पांजी अंजी सुन पार है हम आपको बताईए हलो फॉन कट गया है ठीक है मैं अपने टीम से कहू साल हो चाहिए कर देना चाहिए तो तो अगर सरकारों नए सारगनि किया था उन सरकारों से परतमान बीजेपी सरकार पूछे क्यों नहीं सारजनिक किया था जैसे बीजेपी सरकार ने एक साइटी गचित किया था लख्षीपूर कांड में आज तक कुछ साइटी की रिपोर्ट सारजनिक नहीं हुई क्यों भी का दें देखी वाला भी कर रहे हैं हम आज यह ल किर रहे हैं लिबरान आयोग वाला भी हम अनुकर दे रहे हैं यहह सरकारों काम नहीं है आया क्याय ला इक Rock जानीक कर दे रहे हैं किया यह व्यक्राव काुश्चिस एपी सक्षेना के द्वारा तो जलसी जाथी लिजएपी सरकार को आके बताना चाहिए कर रही है बरतमान में तीन चार रिपोर्टे अभी उसने एसाइटी की जाच कर रही है ठीक है उनको भी सारी निक कर दें बधावें कि पकड़ काफी मजबूत और कहीं नहीं किये कि मजबूत विपकशी पार्टी कहीं जाती है सपा तो आप कहीं नहीं भाजबा सरकार पर इस तो हमने कुछ नहीं का अब क्या हैं लडाई वह राही है पृटभाण मंतरी प्रदान मंतरी के दावे दावेदार हैंाग थे बोटे-वफोटे हैं चारज्व GG 근 lasation नहत्र आपको बता दिया पड़ लेकि तोड़ रहे हैं उत्र horror contentus जी तो उनके कारिकाल में 6-7 रिपोर्टे जा चाहिए हैं, SIT की रिपोर्ट में, उसको भी सारजनिक कर दें, और पीछे की सारी रिपोर्टे सारजनिक कर दें, कौन रोकेगा उनको? चुकि अब माग उप रही है कि जो लखीम पूर का कान डूआ, उसकी रिपोर्ट भी सारजनिक कर दी जानी चाहिए और जो तमाम आपके कारकाल में जो सभी जो थोड़ी बहुत भी चुटपुट हिंसा हुई है उसके भी रिपोर्ट सारजनिक हो जानी चाहिए दिखी मुस्कान जी विपच्छ अपने जिम्मेदारियों से भाग रहा है रिपोर्ट साजनिक करने में सरकारे गुरेश तब करती है जब सरकार की करनी और कत्री में कई अंतर हैं धाल में कुछ काला है घुद्रा दंगे में नाना वट्टी कमिशन बनाया गया था नाना वट्टी कमिशन की रिपोर्ट बेजान तबा के फटल पर रखी गई इसी तरह जिस रखिमपूर मामले में साइटी की बात कर रहे हैं साइटी के रिपोर्ट साजनेक है उसी रिपोर्ट का दार पर आसी समिस्तरा के साथ और लोगों को रिप्तारिया हुई कोई भी रिपोर्ट का कोई पन्ना किसी के उपर से दूर रही है ऐसी बाते करना उशित रही है जब कोई कमिशन बनाया जाता है तो कमिशन अपनी रिपोर्ट सजन के पटल पर रखता है सजन के पटल पर रखने कारत यह होता है कि रिपोर्ट विधान सवा की संपत्ती होगी और संज्यान में आ गया है और इसकी परसी काफी कोई भी प्राक्त करती है यह रिपोर्ट 43 साल बाद अगर साजुनिक किया रही है कि इसमें बहुत से लोगों को अपने उन गुंसुदा लोगों के बारे में जानकारी मिलेगी बहुत सी बाते असपस्टोंगी और यह बहुत पहले किया जाना चाहिए था यह इसके लिए 43 साल का समय बहुत लंबा होता मैं रभीन जी किस बात से सामात हूं जो कांगरेस के में करें चेकि आधी सजी वीद गई तो यह आधी सजी हमने तो नहीं बिताई आप कि समय में यह कमिशन मना था इसके समय नहीं कर दिया होता अगर उसमें कुछ ऐसी बाते नहीं थी तो उसको इतने दिनों तक डंप रखने का उच्छत क्या है और अगर उसको छिपाना ही था तो कमिशन मनाने का उच्छत क्या है जनता की टेक्स के पैसे से कमिशन मना करके और रिपोर्ट बनवा करके उस रिपोर्ट को साजनिक न करना या तो आप जनता को गुबरा कर रहे हैं कि भाई थोड़ा स्थंडे रहो कुछ दिन भूल जान इस तरह की राज़ीत में भारती जनता पाल्टी मिश्वास नहीं करती तो आपको तो फिर इस पहल की सराहना करनी चाहिए कि हो सकता है इससे सीखने करके नमाँ पार्टियों के अब जो रिपोर्ट रहे हैं कि गोजरा दंगे में नाना वट्टी कमिशन के रिपोर्ट साजनिक की गई है बोल लिया मैं बोलू बोले पावन जी कि एट्टी का जो दंगा हुआ था यह कुई भी दंगा होता है अभी खुद बीजेपी के साथ ही रह बुला को विधानसभा की संपत्ती हो जाता है और विधानसभा की पटल पर रखा जाता है बलकुल नाइंटीनेटी में ऐसा कुछ हुआ होगा जाच रिखा गया है तो बात में सिर्फ यह कहना चाहता हूं कि जो नाइंटीनेटी में चीज़ा हो गई कि अगर पिछली उसमें साथी सरकारे आ गई और किसी को नहीं तिकाई दिया तो ऐसा निंके आगा है अगर वो कुस्चंस की बात आएगी तो आफिर योगी कि जो रिपोर्टर्स को साथ नहीं किया जा रहा है माक्र यह कादेश दिया करें है तो हम इस बुरू से करें हैं किया रिपोर्ट अरे करका नहीं हैं तो हुं तो वापस नहीं है लेकिन जो परिसाथी रही है जो रूल्स में कीज़ा रही है जो सारे रूल्स है जो सारे सम्विधान में कानून है उसका पालंग करते हुए आपने एक्शन लिया था ये कह रहे है एक इंसान ऐसा बता देजे जिसको मुआफ़ा मिला हूँ या एक पोलिस कर्मी आसा मुझे पता ये जो मुझे पूण है जो यहां मुरादाबाद के दंगे में मुर्षित भूआ हूँ और उसके परिवार वालों को मौवजय या सरकारी नौकरी मिली हूँ सर मेरे पास जो मेरे अपने डेटा है उसके मुताबिक ना एक भी पुलिस वालों को कुछ भी ना उनके परिवार वालों को आर्थिक मदद दी गई है ना ही उनके परिवार वालों को नौकरी दी गई है लेकिन आपने तो और पेपर मौत का अकड़ा ही कम बता दिया जब आपने और पेपर मौत का आकड़ा रही कम बता दिया वहाँ भी कुछ ऐसे इनर संघार हुआ था तब वहाँ मृत्कों का आकड़ा क्या था और जो आकड़े आपने पेश किये वो पूरी तरीके सहावा हवाई है ये पूरी जनता जाती है चीक है रविंद्र जी आप मैं सीधा आपकी तरफ रुख करती हूँ रविंद्र जी मैं सीधा आपका अरुख करती हूँ क्या आपको नहीं लगता कि इस दंगे की रिपोर्ट आज आनी चाहिए था और जो भी पेड़ी थे उनको वावजा मिल जाना चाहिए था पहले से स्थापित कानून है वो कानून आज तक हैं उस स्थापित कानून के बदले में उनको नोकरियां भी मिलती हैं मुहावजा भी मिलता है तो अगर आप ये बात कर रही हैं तो अभी हमारे पास नहीं है जिकिन मैं दो दिन के अंदर आपको जान रिपोर्टे बेज दूँगा आप दो दिन का समय लेंगे सर मैं आपको अभी डिबेट खतम होने के बाद ही वाटसब करवा दूँगी मैं आपको भेज दूँगा कि किसको सरकारी किस किस करमचारियों को मुहाज़ा मिला बेल को भेज दूँगा ठीक है ना आप दूसरा विश्या पर आईए लिब्रा लिब्राहन आयोग भारत का सबसे लंबा चला हुआ न्याई कायोग है जो गटित किया गया था उसकी रिपोर्ट आज तक सारजनिक नहीं होई मानिय सुप्रिम कोड जब फैसला दे रहा था अंदिर मस्जिद विवाद का उस समय उसके उलेक लिए उसने लेकिन आज तक नहीं किया गया उसमें भी हजारों लोग मरे थे दोनों तरफ से तो आप ऐसा करें कि लिब्रा आयो की गोजित करते हैं लिब्रा आयो की रिपोर्ट को गोजित कर दीजे उसको गोजित करने में क्या प्राप्लम है मैं कह रहा हूँ फिर एक बहुत दुखदाई गटना बताया आपने उसको संग्यान नहीं लिया मलियाना में 72 लोग मारे मेह शाठव के साठव से बहत्तर कहा जाता है कि चारशीर जो शामीरियिय में वीजेपी सरकार के टाइम एक उसने लिख दिया गया किसी को नहीं मारान उस वह तो बहunta को भी कि görüş तो क्या कि एक राई शरकार के का प्राइड साल के कि गुजरात दंगे शायद आप भूल रहे हैं उसके भी रिपोर्ट आज तक साराजनिक नहीं की गई है अभी आप उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं फिर तो फिर तो फिर तो फे मैं बियॉंडी का भी दंगा शुरू कर दूंगा बिलकुल अगर अगर सारी रिपोर्ट को स वेग जी अब तो आपकी की सरकार पर सवाल उठने लगे है कि आपके जो साशनकाल में दंगे हुए आपको फिर उसके भी रिपोर्ट सारजनिक कर दी जानी चाहिए इतना लंबा इंतजार नहीं करना चाहिए हमारे शाशनकाल में जो सबसे बड़ा दंगा हुआ वो मुझफर नकर दंगा हुआ और उस दंगे का माननिय सुप्रिम कार्ट ने संग्यान लिया है एक एक बेक्ति को सजा हो चुकी है दो और बेक्तियों को सजा हुई है और मैं जितने कांड बता रहा हूं सब हमारे सरका का है कि सब्सक्राइब का दंगा है इन सब्सक्राइब कि जाच करांगा वा है विवेक जी रविंद्र जी ने आपसे सवाल किया है कि आप इन सभी दंगों की जाँच करवाएंगे थोड़ा साथ पर्च कर दीजे पर्च क्या कह रहे हैं विवेक जी आपने बातों को जरा एक बर फिर से दुरा दे ताकि विवेक जी आपके सवालों का जवाब भखू भी दे सकें मैं तुरा दूँ बिल्कुल आपने आपने समय के दंगों का जाँच क्यों नहीं कराया अपने हैं तो मैं वहरी टाइम में बोगरएक बिल्वाएक में 25 में 1000 चुंदे वे और हमारे हमारे का हमारे कि ऐस एका करा दीजिए सारे का दूस का दूस पानी का पानी हो जाएगा बताएगे विवेग जी इनका प्रस्ट सुनके आप मुझे दोरा दीजिए उसका उस्तर दे देता हूँ चले ठीक है मैं वापास आपके पास आओंगी पावन जी देखिए एक लंबी यानि के 43 साल बात के लंब पावन जी ठीक है एक बार को हम सबकी बात माल लेते हैं कि हो सकता है कि धर्म की राजनीते को कही न कहीं तूल देने कि लिए इस रपोर्ट को सारवज निक किया जा रहा है लेकिन क्या आपको नहीं लगता है कि अगर आपके साशन में गेर रिपोर्ट सारजनी की जादी तो आज ये मुद्दत 40 साल बाद फिर से इतना लाइम लाइट में नहीं आता अगर ये मुद्दत 40 सारजनी लुदत 40 पार्टिया आपके वाजनी को तोर्ट इस राजनी को सभी नहीं लाजनी के लिए मुद्दत 40 पार्टिया इस पे नहीं देने मुद्दत 40 पता जोंगे तो आपके अपर्ग होता इं आपस में बैटके बाता करीजा ताकि वो चीजे ज्यादा आगे ना बढ़ पाएं अब जी लेकिन अभी आपने सुना कि विवेक जी ने कहा कि आखिर कुछ तो इस रिपोर्ट में आसा था जो कॉंग्रस ने उस रिपोर्ट को सामने लाना बुनासित नहीं सब्छा कि विवेक जी को कैसे पता है कि उस तो ऐसा था कि यह क्या सब्सक्राइब कि इन लोगों को बविस्त्र में की बातें पता होती है जो होने वाला होता यह पता होता है इनकी इन कि आप समझ लीजिए और देखें यह परिपाटिया आप स्टार्ट कराएंगे आप देखें उसका सरकारों के स्तर पर अगर इस तरह की विद्वेश की राज़ितिया चलने लगेंगी तो कल को और पार्टियों सब्सक्राइब तो इनकी खुलेंगी इनकी आइंगी इनकी सब्सक्राइब तो आप माहूल कैसा देने वाले हैं आप किसी को दोसी मुझे मैं इस चीज़ को पब्लिक पे नहीं कहना चाहता हूं लाइन नहीं कहना चाहता लेखिएगा एक धरम विचेश की लोगों को इसके बारे में जिम्मेधार ठेराय जाएगा और वहां से फिर वही चीज़ शुरू होंगी तो कि 24 आगा ठीक है राविंद्र जी इतना जादा गरम कर दिया गया है इंडिया का सबसे कमुनल इस टाइं में जो एरिया है वो यूपी है और खासका बैसन यूपी है इसको फिर तुबार से हीट अप किया जाएगा उसी त अपर वातनी होगी बात सिर्प होगी कहीं ना कहीं कि यहीं होने वाला है बिल्कुल रविंद्र जी लगतार आपके पार्टी कहीं न कहीं यह कहती है कि भाजपा किसी विशेश तपके को हमेश्वा फायदा पहुचाती है लेकिन अभी तो यह मुसल्मानों के फायदे के ल है तब आपको इतनी तकलीफ क्यों आप कैसे जानगे मुझे ने वालु मैं दूसरी बात यह है कि हम किसी जाती धर्म के लिए कामी नहीं करते हैं कि यह जांच की रिपोर्ट का खुलासा हो इसके साथ अन जांच की रिपोर्ट का भी खुलासा हो इसमें एक चीज़ और जोड़ के कह रहा हूं है आप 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 आपने बिल्कुल पीड़ा नहीं उस पे दिग्या कि मलियाना में 62-62 लोग मारे गए उनकी चार शीट में जा चुकी है और उसमें मैंने दर्म बिशेंग कि किसी भी जांच में मैंने दर्म बिशेंग की बात नहीं किया गुजे लगता है पहले फिर मैं आपको या दिला दू यह आप ही का बयान था कि कही ना कही धर्म की राजनीती को तूल देने के लिए भाजपा अब इस रिपोर्ट को सारवजनी कर रही है शायद आपी को अपना बयान याद नहीं अभी आपने अभी आपने जिक्र किया है कि हमारी सिल्पे की उनके साथ नहीं है शाजाहापुर में जो गेंद्र का वो चेहरा शायदा पूल रहे है जब उसने मरते-मरते सपा मंत्री का नाम लिया था कि राम मूर्ती वर्मा की कहने पर पूलिस नो ने जिन्दा जला डाला आप अगर दूसरे सरकार पर सवाल उठा रहे है तो आपको अपने भी गिरिवां में जाकना पड़ेगा फिर रविंद्र जी हमारी गिरिवां तो बहुत छोटी सी है लेकिन मैं आपकी आपकी बात बता रहा हूं आप उन बहत्तर बहत्तर लोग के जिनकी अत्या की गई पी एसी के दौरा एक शब्द नहीं बोल रही है एक पत्रकार के बारे में कहा तो दूसरा पत्रकार जो मारा गया कि एंसर से मरा उसने भी बेयां दिया कि हमारे साथ बड़े अत्या चार हुआ हमको बहुत पीचा बहुत बूर तरीके से मारा उस पत्रकार के लिए भी दोश्याद बोल दीजिए न और अई बात कि भारतिये जनता पार्टी दुरूरी करण का काम करती है तो हम खाली भारत प्याफाई को क्या काएंगे प्याफाई साब परता एक दुरूरी करण करती है तो उसके उपर बैन लगना चाहिए उसी तरीके से जैसे सिंभी पर बैन लगा हुआ है या मरे साथ जुने के लिए बेहादी धन्यवा तो अभी आपने देखा कि 43 साल बाद आखिरकार सच से परदा उठता हुआ दिखाई देगा जिहां मुरादाबाद में जो दंगे हुए थे 1980 के दशक में तब 1980 के दशक में यूपी में कॉंग्रिस की सरकार थी और उस दोरान सियम थे विश्वनात प्रताप और सियम बनने के दो दिन बाद दी इद के मौके पर दंगे की तस्वीर पूरे प्रदेश ने देखे थी और अब 43 साल बाद उस जाज रिपोर्ट को सारवजनिक किये जाने का भी अलान हो चुका है ऐसे में अब सवाल उठना लाजमी है कि यूपी में आज तक जितने दंगे हुए फिर सभी की रिपोर्ट सारवजनिक की जानी चाहिए क्योंकि सभी जानना चाते है कि आखिर उन दंगों के पीछे था कौन उन दंगों के पीछे राजनीती थी या उन दंगों के पीछे महौल को विगाणने की कोशिश थी हिंदू मुसल्वानों की राजनीती करने की कोशिश थी यह बहुत दिलचस्प है क्योंकि तमाम बार्टी अब ये भी सवाल उठा रही है कि अब तक जितने भी दंगे हुए है यूपी में उन सभी की रिपोर्ट सामने आ जानी चाहिए क्योंकि जनता को सच जानना है अब जनता सच जाना चाहती है कि आखिर यूपी में जो इतने भी दंगे हुए हैं उन सब के पीछे हाथ किसका है क्या वो सभी दंगे राजनीती से प्रेरित थे या फिर हिंदु मुसल्मान को टार्गेट करके उनको उकसा करके इन सभी दंगों को अंजाम दिया गया अब य यह फिलाल अब योगी सरकार ने ये तो एलान कर दिया है जो रिपोर्ट है वोसारवजनी करेगी दंगों की रिपोर्ट सामने आ जाएगी लेकिन कब तक सामनी आएगी इसका इंतजार पूरे प्रदेश को है क्योंकि मुरादबाद की वह तस्वीरे हम सभी को याद है कि जब रोते भी लगते लोग अपने घरों से निकल रहे थे एदगा से बाहर निकल रहे थे लेकिन वो निकल नहीं पा रहे था और ना जाने कितने लोगों को उस दोरान मौत के घाड उतार दिया गया फिलाल अब पूरे प्रदेश के जनता को साथ इसाथ पूरे देश की जनता को इंतजार है कि आखिर इस रिपोर्ट को सारवजनिक किया जाए और जो असली गुनेगार है उसका चैरा भी अब सामने आ जाना चाहिए खबर दो पैर में फिलाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहें रहें प्राइम टीवी के साथ आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार जा सकर हैं प्राइम